हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। अभी पाँच दिन पहले नोटिस निकला था, intelligence bureau में वैकेंसीज निकली हैं, 2000 वैकेंसीज हैं असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर की पोस्ट के लिए। इसके रिगार्डिंग मैं दो वीडियोज ऑलरेडी बना चुका हूँ, जिसमें एक वीडियो में तो आपको जब फॉर्म निकले थे उसके बारे में सारा बताया था कि किस तरह से आपको फॉर्म अपलोड करना है, बाकी सारी चीज़ें इस जॉब के बारे में बताई थी, पैटर्न एक्सप्लेन किया था। सेकंड वीडियो में इस जॉब की वर्क प्रोफाइल बताई थी, कैसा काम करना होगा, ट्रांसफर्स कैसे होंगे, पोस्टिंग कहाँ होगी, सारी चीज़ें हमने इस वीडियो में डिस्कस करी थी, मेडिकल इंटरव्यू, ये सारी चीज़ें डिस्कस कर ली थी। तो उम्मीद है आपने दोनों वीडियोस देख ली होंगी, अगर नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, दोनों वीडियो देख लेना, ठीक है। हार्डली तीस मिनट लगेगी, बट इन वीडियोज़ के बाद आप ये डिसाइड कर पाओगे कि आपको ये जॉब करनी है या नहीं करनी, ठीक है। तो फॉर्म भरने से पहले इन वीडियोज़ को जरूर देखें। अब इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ प्रिपरेशन Strategy की। Previous year के पेपर भी दिखाऊंगा, किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। 2017 में लास्ट एग्जाम हुआ था, उसके बाद अब तीन साल बाद ये पेपर हो रहा है, तो 2017 का एग्जाम पैटर्न भी हम देखेंगे, किस तरह के क्वेश्चंस थे। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे Books भी डिस्कस करने वाला हूँ, कौन कौन सी Books आप फॉलो कर सकते हो। बहुत लिमिटेड Books बताऊंगा और उनसे ही आपकी तैयारी हो जाएगी। अगर इस एग्जाम की बात करें, कोई आपको ज़्यादा कोर्सेज भी परचेज करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जो यूट्यूब पे कंटेंट्स अवेलेबल हैं उनसे ही आप अपनी पूरी तैयारी भी कर सकते हो इस एग्जाम की, बस आपको थोड़ी सर्चिंग आनी चाहिए। तो वो सारी चीज़ें मैं एक एक करके डिस्कस करने वाला हूँ। आपको रूटीन क्या बनाना चाहिए, किस तरह से आपको तैयारी करना चाहिए, किस सब्जेक्ट पे कितना फोकस करना चाहिए, सारी चीज़ मैं आपको बताऊँगा। तो this is something about me, selected through SSC CGL 2017 income tax department, and this is the process of examination. पहले टीयर वन होगा, टीयर वन की कट ऑफ आएगी, टीयर वन के मार्क्स भी होंगे आपके, ऐसे ही टीयर टू की कट ऑफ आएगी, टीयर टू के मार्क्स भी होंगे, और फिर आपका डीवी होगा, और फिर आपका डीवी के साथ ही आपका इंटरव्यू भी होता है। तो टीयर वन आपका सौ नंबर का होता है, टीयर टू पचास नंबर का है, और इंटरव्यू भी आपका सौ नंबर का है। तो टोटल ढाई सौ नंबर में से आपकी मेरिट डिसाइड की जाती है कि कितने लोगों का सिलेक्शन होगा। और टीयर वन की अलग कट ऑफ होती है, कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं होती टीयर वन के अंदर। ऐसे ही टीयर टू की अलग, और टीयर टू के बाद अलग, और टीयर थ्री, ठीक है। कट ऑफ अलग से नहीं देते, जो डिपार्टमेंट है वो आपकी सिर्फ रैंक लिस्ट निकालता है कि किन लोगों का, सॉरी रैंक लिस्ट कह रहा हूँ, लिस्ट में कितने लोगों का नाम है वो देखा जाता है, ठीक है। लिस्ट आएगी आपको हर टीयर के बाद। Medical appointment, training, probation period और फाइनल पोस्ट, ये सारी चीज़ें होती हैं। लास्ट वीडियो में मैं डिस्कस ऑलरेडी कर चुका हूँ। टीयर वन का आप पैटर्न देखोगे यहाँ पे, तो पहले क्या होता था, पहले आपका 2017 में जब एग्जाम हुआ था ये ऑफलाइन एग्जाम हुआ था। इस बार ये ऑफलाइन से शिफ्ट करके ऑनलाइन कर दिया गया है, राइट। तो कंप्यूटर पे जैसे ssc एग्जाम्स या कोई बैंकिंग के एग्जाम्स देते हो वैसे ही एग्जाम होगा। एक घंटे का एग्जाम है और इसमें सौ क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। पिछले साल जो था आपके चार सेक्शंस थे सिर्फ, एक आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का सेक्शन था, एक जनरल अवेयरनेस का था, एक रीजनिंग का सेक्शन था, एक इंग्लिश का था। इस बार एक नया सेक्शन ऐड किया गया है, जनरल स्टडीज, राइट। तो यहाँ पे अब कहीं ना कहीं आप देखोगे सभी सेक्शन से अगर बीस बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो जीके की वेटेज, जनरल अवेयरनेस और स्टडीज को ऐड कर दूं तो 40 नंबर की जीके है आपकी, और बाकी 60 नंबर के बाकी तीनों सेक्शन है। तो जीके की वेटेज बढ़ा दी गई है। टाइम आपको एक घंटा दिया जाएगा, 100 नंबर का आपका पेपर होने वाला है। तो अगर एक घंटे में बात करें यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन कम हो गए, लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन कम हो गए, तो ये दो वो सेक्शन होते हैं जिनमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है।
ठीक है। अगर आपने अपने बेसिक्स भी अच्छे कर लिए तो आप इस एग्जाम को क्लियर कर पाओगे, टाइम का इशू नहीं आएगा अटेम्प्ट करते टाइम। जैसे cgl में होता है कि एक घंटे में पेपर सोल्व नहीं कर पाते, क्वेश्चन छूट जाते हैं, वो चीज़ें नहीं होंगी अगर आपने प्रैक्टिस यहाँ पे थोड़ी अच्छे से कर ली, ठीक है। तो टाइमिंग का इशू नहीं रहेगा। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स ये दे रखे हैं। टीयर टू का पैटर्न ये दे रखा है आपका, तीस नंबर का एस्से आने वाला है, इंग्लिश कॉम्प्रीहेंशन आएगा आपका दस नंबर का और दस नंबर का आपका प्रिसाइज राइटिंग आएगा, पिछले साल का टॉप ये पैटर्न है। उसके बाद सौ नंबर का आपका इंटरव्यू है, ठीक है। टीयर टू में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स इतने हैं, लेकिन बेसिकली एक कट ऑफ ही होती है, उसके बेसिस पे चीज़ें सिलेक्ट की जाती हैं। तो 2017 की जो टीयर वन की लोगों ने कट ऑफ निकाली थी वो ये थी कि लगभग ऐसी गई थी कट ऑफ। तो आप इससे आइडिया लगा सकते हो कितने लोगों का टीयर वन में सिलेक्शन होता है। इस बार तीन साल के बाद है, कोरोना टाइम चल रहा है, तो कंपटीशन आपको अच्छा मिलेगा, तो cut off no doubt rise करेगी, अच्छी खासी राइज करेगी। 2017 की जो टाइमलाइन थी वो कुछ इस तरीके से थी। इस बार अगर मैं बात करूं, अभी हमारा दिसंबर एंड चल रहा है, अगर मैं एक्सपेक्ट करूं कि आपका टीयर वन एग्जामिनेशन कब हो सकता है, तो ये अगर पिछले साल की तरह चलता है, पिछले 2017 की तरह, तो आपका टीयर वन एग्जाम मार्च में हो सकता है। तो ज़्यादा टाइम तो है नहीं आपके पास, आप ये मान के चलो दो से तीन महीने आपको टीयर वन की तैयारी के मिलेंगे, ठीक। तो जो आपका तरीका होना चाहिए तैयारी करने का वो भी इसी पे बेस्ड होना चाहिए। बाकी जो एक्सपेक्टेड डेट्स मैंने बताई हैं ये पिछले साल के हिसाब से हैं, बाकी इसमें कोविड टाइम चल रहा है, कुछ और वजह से और ज़्यादा डिलेज देखने को मिल सकते हैं इसमें, राइट। अगर मैं आगे बात करता हूँ, अब यहाँ पे सबसे पहले हम Previous year का पेपर देख लेते हैं, जिससे हमें आइडिया लगेगा क्वेश्चंस कैसे पूछे गए थे। ये 2017 का पेपर है, ठीक है, एक ही पेपर था। देखो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको 25 क्वेश्चन क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के दिखेंगे। ऑफलाइन पेपर था तो हाथ में पेपर दिया गया था। तो जो क्वेश्चंस हैं वो बाइलिंगुअल हैं, इंग्लिश में भी है क्वेश्चन आपका, हिंदी में भी है, ठीक है। तो दोनों लैंग्वेजेस में क्वेश्चन मिलेंगे, चार ऑप्शन मिलेंगे, आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। सही कर दोगे तो एक नंबर है, गलत करने पे वन बाय फोर्थ मार्क्स डिडक्ट कर दिए जाएंगे, लाइक ssc एग्जामिनेशन, राइट। उसके बाद आप देखोगे जो पहला क्वेश्चन है मेरा ये एवरेज पे है, मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, इजी क्वेश्चन है एवरेज का। दूसरा क्वेश्चन भी मेरा एवरेज का है, एक एक करके सारे क्वेश्चन दिखा रहा हूँ। तीसरा question time speed and distance का है। चौथे क्वेश्चन की बात करेंगे, ये एवरेज का फिर से क्वेश्चन आ गया मेरे पास। ये हमारे पास पांचवा क्वेश्चन परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का है। इसकी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। बाकी ये 2017 का है, 2012-13 के पेपर्स भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहां से डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। मैं अभी यहाँ पे बस पैटर्न समझाने की कोशिश कर रहा हूँ किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। फिर छठे क्वेश्चन पे आऊँगा मैं, फिर से एवरेज का क्वेश्चन आ गया, तो छः में से चार क्वेश्चन तो अभी तक एवरेज के हो गए, एक permutation combination time speed and distance का हो गया एक। ये टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का इजी क्वेश्चन है, ये again time speed and distance है, ये भी टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस है। टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में भी एवरेज स्पीड पे बहुत क्वेश्चन हैं। ये टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस है, <clears throat> ये भी टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस, और ये भी टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है, ये भी टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का। तो आप देखोगे दो चैप्टर बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, time speed and distance and दूसरा चैप्टर है हमारे पास एवरेज। मैक्सिमम क्वेश्चंस इन दोनों चैप्टर से ही पूछे गए हैं पिछले साल के पेपर के अंदर। ये अगेन दोबारा हमारे पास ये टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन हो गया है, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस। सबसे ज़्यादा question time speed and distance के हैं, लगभग 25 में से आठ से दस क्वेश्चन हमारे, आठ क्वेश्चन लगभग टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के पूछे जा रहे हैं। फिर चार से पाँच क्वेश्चन हमारे एवरेज चैप्टर से हैं। तो हम समझ सकते हैं अर्थमेटिक ही है बेसिकली इस एग्जामिनेशन में। ये अगेन टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का है, ये टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का है। आठ से दस क्वेश्चन के आसपास टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के हो गए हमारे। उसके बाद जो रीजनिंग में हम पढ़ते हैं ना मिसिंग टर्म, वो वाले क्वेश्चंस क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में भी हैं। तो सिंप्लीफिकेशन कह लो या फिर ये जो मिसिंग टर्म्स वाले क्वेश्चन हो गए, सीरीज वाले क्वेश्चंस हो गए, ये आपके क्वांट में पूछे गए हैं। उसके बाद फिर ये आपका सम से रिलेटेड आ गया, थर्टी नेचुरल नंबर्स, ये भी एवरेज में ही पढ़ते हैं ये टॉपिक हम। फिर एक दो क्वेश्चन आपके परसेंटेज और एक क्वेश्चन आपका परसेंटेज का है, एक क्वेश्चन आपका रेशियो का है और एक क्वेश्चन आपका यहाँ पे टाइम एंड वर्क का है और एक क्वेश्चन आपके पास सी आई एंड एस आई का है। तो अगर मैं ऑब्जर्व करूँ यहाँ पे कोई भी आपके ग्राफ वाले क्वेश्चंस नहीं है, पाई चार्ट, हिस्टोग्राम कुछ भी नहीं पूछा गया एग्जाम में। सबसे ज़्यादा वेटेज की बात करूँ तो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के लगभग आपके दस से बारह क्वेश्चंस हैं। उसके बाद आपके एवरेज चैप्टर के पाँच से छः क्वेश्चंस हैं, तीन से चार क्वेश्चन आपके सिंप्लीफिकेशन के हैं, सीरीज से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। उसके बाद एक क्वेश्चन टाइम एंड वर्क का, एक क्वेश्चन आपका परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का है, एक क्वेश्चन आपका सी आई एंड एस आई का है, एक रेशियो का है, एक परसेंटेज का है। इस तरह से क्वेश्चंस आपके चल रहे हैं। तो पूरे पेपर में कहीं भी हमें एडवांस मैथ्स का पोर्शन नहीं दिखा, सिर्फ अर्थमेटिक पूछी जा रही है, उसमें भी पाई चार्ट, डीआई वगैरह नहीं पूछे जा रहे, बिल्कुल सारे की सारी सिंपल चीजें हैं। सबसे ज़्यादा दो चैप्टर्स लीड कर रहे हैं, average and time speed and distance. दो चैप्टर करने में आपको कितना ही टाइम लगेगा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में, तो बहुत कम टाइम में आप इसका क्वांटिटी सेक्शन पूरा कर सकते हो। ठीक है, अगर हम बात करें वैसे तो पूरा अर्थमेटिक सेक्शन ही पूछा जा रहा है, एक एक क्वेश्चन आ रहा है, हो सकता है आने वाले टाइम में इनसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएँ, तो कवर तो आपको पूरा अर्थमेटिक ही करना है, लेकिन इन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान रख सकते हो, एवरेज पे और टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस पे। ठीक है, सिंपल एप्टीट्यूड का पेपर है और कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं बात करूँ, ये आपका एग्जाम हुआ था, ये पिछले साल आपका हुआ था टीयर वन एग्जामिनेशन अक्टूबर में, पंद्रह अक्टूबर को एग्जाम लिया गया था। और अब मैं यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन। पच्चीस क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के थे, उसमें ये क्वेश्चन अक्टूबर में एग्जाम हुआ है, अक्टूबर से पहले सितंबर, उससे पहले अगस्त, दो महीने पहले के करंट अफेयर से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं। करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है, सितंबर, अक्टूबर में पेपर था, सितंबर अगस्त, यहाँ पे फिर अगस्त का क्वेश्चन आ गया, फिर अगस्त का क्वेश्चन आ गया आपके पास, और यहाँ पे फिर अगस्त का क्वेश्चन आ गया। ठीक है, और उसके बाद ये आपके स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आ गए जैसे ssc में आते हैं। उसके बाद फिर आपके पास ये पॉलिटी से रिलेटेड करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है जुलाई 2018 का। तो आप ये चीज़ नोट कर सकते हो, करंट अफेयर्स के जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं लास्ट थ्री मंथ्स के सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो अगर मैं बात करूं आपका एग्जाम जो होगा एक्सपेक्टेड है कि मार्च में हो, तो आप जनवरी फरवरी के करंट अफेयर्स बहुत अच्छे से करना। अभी दिसंबर मंथ खत्म हो रहा है, दिसंबर जनवरी फरवरी के करंट अफेयर्स तो बहुत अच्छे से कर लेना। इस बार करंट अफेयर्स की वेटेज भी बढ़ती जा रही है। <clears throat> उसके बाद ये फिर आपका जुलाई 2017 का ही क्वेश्चन है, पिछले तीन महीने के ही करंट अफेयर्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं, उससे ज़्यादा पुराने करंट अफेयर्स नहीं पूछे गए 2017 में जब पेपर हुआ था। उसके बाद आपके बायोलॉजी के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। एक फिजिक्स का क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, दो क्वेश्चन कंप्यूटर के हैं। उसके बाद पॉलिटी के क्वेश्चंस आएंगे आपके और हिस्ट्री के क्वेश्चंस आ जाएंगे, ठीक है। ये हिस्ट्री स्टार्ट हो गया आपका, हिस्ट्री के हैं, फिर पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस मिलेंगे आपको, ये सारे पॉलिटी के क्वेश्चंस हैं। तो मैक्सिमम क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूं यहाँ पे आपके पास गोल्डन रेवोल्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया आपका, ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन मिलेंगे, ये हिस्ट्री से रिलेटेड, जीएसटी से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, डेट ट्रैप, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया आपका, और यहाँ पे आप देखोगे ये आपका फिर इकोनॉमिक्स। तो अगर हम बात करें यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो आपके आ रहे हैं करंट अफेयर्स के आ रहे हैं, उसके बाद हिस्ट्री के, पॉलिटी के एंड इकोनॉमिक्स के, ये सारे सेक्शंस सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। उसके बाद जनरल साइंस की अगर मैं बात करूं, एक क्वेश्चन आपका लगभग बायोलॉजी का दिखा हमें और एक क्वेश्चन फिजिक्स का दिखा, केमिस्ट्री का कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहाँ पे नहीं पूछा गया, राइट, ठीक है। वो फोटोवोल्टिक सेल्स था तो वो फिजिक्स का भी हो सकता है, केमिस्ट्री का भी, तो एक क्वेश्चन फिजिक्स केमिस्ट्री, तो जनरल साइंस की वेटेज काफ़ी कम है, पॉलिटी हिस्ट्री की वेटेज ज़्यादा है और साथ साथ करंट अफेयर्स की वेटेज ज़्यादा रही है एग्जाम में। ज्योग्राफी का भी एक आधा क्वेश्चन है, राइट। तो इस तरह से आप देख सकते हो किन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, इनकी तैयारी आपको अच्छे से करनी है। अभी Strategy में बताऊंगा सारी चीज़ें। अब रीजनिंग सेक्शन स्टार्ट होता है, यहाँ पे आपके पास नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइन्स चुननी है, न्यूमेरिकल एबिलिटी रीजनिंग है ये आपकी, तो बेसिक जैसे ssc एग्जाम्स में आता है लगभग वैसी चीज़ चलेंगी। यहाँ पे काउंटिंग फिगर्स का क्वेश्चन आ गया, number of triangles find out करने हैं आपको, ठीक। ये आपका लॉजिकल का क्वेश्चन हो गया। ये बेसिक रीजनिंग के क्वेश्चन जैसे ssc एग्जाम्स में आप पढ़ते हो या कोई भी एप्टीट्यूड एग्जाम दोगे वैसे जो क्वेश्चंस होते हैं बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चंस हैं ये, ठीक है। ये सीरीज से रिलेटेड क्वेश्चंस आ गए, ये आपको कवर करने पड़ेंगे, अरेंजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन सारे के सारे। तो ये सारी चीज़ें आपको रीजनिंग से रिलेटेड कवर करनी है अपनी। और इसके बाद अगर ssc एग्जाम्स के आपने रीजनिंग कर रखे तो आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद हम आ जाते हैं इंग्लिश सेक्शन पे। इंग्लिश सेक्शन में ये वोकेबलरी का क्वेश्चन आ गया कि इसका मतलब बता दो क्या होगा, ठीक है, कौन सा रॉन्गली मैच्ड है, करेक्ट पेयर, ये सारी चीज़ें यहाँ पे पूछी जा रही हैं। इंग्लिश में भी अगर मैं देखूँ तो वोकेबलरी का एक इंपॉर्टेंट रोल रहेगा इस एग्जामिनेशन में, as compare to other section. Vocabulary main है, उसके बाद ग्रामर पोर्शन है आपका। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। आइडेंटिफाई दी ग्रामेटिकल एरर से रिलेटेड क्वेश्चन आ गए, वोकेबलरी से क्वेश्चन आ गए, ये सारी चीज़ें पूछी जा रही हैं। सो पेपर टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया गया है, वहाँ से आप देख लो और सारी चीज़ें वहाँ से आपको कवर हो जाएंगी। एक बार पूरे क्वेश्चन को सोल्व करके देखो। ज़्यादातर लोग इस चैनल पे ssc एग्जाम से रिलेटेड जुड़े हुए हैं, जिन्होंने ssc cgl या chsl किसी भी एग्जाम की तैयारी करी है, उन्हें किसी भी पार्ट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी पूरे सेक्शन के अंदर, ठीक है। चारों ही सेक्शन आप बड़े ईजीली सोल्व कर सकते हो अगर इस तरह का पेपर रहा। ऑल्दो विद टाइम एग्जाम के पैटर्न में कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे। इस बार जनरल अवेयरनेस की वेटेज ज़्यादा बढ़ाई गई है, ठीक है, तो वो आपको अच्छे से कवर करना है। तो अब एक बार Strategy पे बात कर लेते हैं कि किस तरह से आप प्रिपेयर करें दो महीने के अंदर इस एग्जाम के लिए।
राइट। टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लेना, ssc एग्जाम से रिलेटेड सारी पीडीएफ मिल जाएंगी और ये जो प्रीवियस ईयर के Papers हैं इनके क्वेश्चंस मिल जाएंगे आपको वहाँ पे, और टीयर 2 का भी क्वेश्चन पेपर मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा, तो वो देख लेना साथ के साथ। अब सबसे पहले मैं प्रिपरेशन Strategy की बात करता हूँ यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की। जैसे हमने देखा प्रीवियस ईयर पेपर में सिर्फ अर्थमेटिक के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। 2012-13 का जो पेपर मुझे ऑनलाइन मिला उसमें भी यही देखा गया, सिर्फ अर्थमेटिक के क्वेश्चन है, एडवांस पोर्शन नहीं पूछा जा रहा आपके एग्जाम में। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में सिर्फ अर्थमेटिक कवर करनी है, जिसमें सबसे ज़्यादा questions time speed and distance और एवरेज के रहे। फिर सिंप्लीफिकेशन कर लेना, एक बार सिंप्लीफिकेशन क्या आ सकते हैं, सीरीज वाले क्वेश्चंस कर लेना अच्छे से, जो रीजनिंग में पढ़ते हैं वही आपके यहाँ पे क्वांट में भी पूछे जाएंगे। मेंसुरेशन में बेसिक फॉर्मूला कर जाना ज्योमेट्री का, क्योंकि एग्जाम में क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है आपके Syllabus का पार्ट, तो हो सकता है मेंसुरेशन के बेसिक फॉर्मूलाज आपको दे दें, तो वो रीड करके जाना। अलजेब्रा, ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री का कोई क्वेश्चन नहीं दिखा तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो, थोड़ा बहुत पता हो, नॉलेज हो बेसिक तो ठीक है, वरना इन चीज़ों से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, राइट। तो परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन जो ssc में नहीं आता लेकिन इसमें आ सकता है, तो बेसिक्स इसके पता होने चाहिए आपको। सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट आप पढ़ लेना है यहाँ पे, और ये सारे टॉपिक्स हैं जो आपके पूछे जाएंगे एग्जाम में, तो इन्हें अच्छे से कवर करना है। तो Syllabus आपका ssc से मैथ्स का आधे से भी कम है यहाँ पे, क्योंकि अर्थमेटिक एडवांस पोर्शन ज़्यादा जाता है ssc cgl में, अर्थमेटिक फिर भी लिमिटेड Syllabus होता है, और क्वेश्चंस का लेवल आप देखोगे सोल्व करके ज़्यादा मुश्किल नहीं है। क्वांट के क्वेश्चंस मैं आपको इसी चैनल पे जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर सोल्व करा दूंगा, और हो सका तो रीजनिंग के भी क्वेश्चंस मैं ही आपको यहाँ पे सोल्व करा दूंगा, और बन पाया तो कुछ क्रैश कोर्स वगैरह भी हम कर सकते हैं, ठीक। अगर बुक की बात करूँ अर्थमेटिक के लिए कौन सी बुक लेनी है, आप राकेश यादव सर की बुक आती है अर्थमेटिक की, वो वाली बुक फॉलो कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, डायरेक्टली वहाँ से बाय भी कर सकते हो, वरना आपके आसपास कोई दुकान हो वहाँ से ये बुक ले लेना, ssc एग्जाम्स के लिए सही होती है, और इसमें आपका ib का एग्जाम भी पूरे तरीके से निकल जाएगा, कोई दिक्कत आपको वहाँ पे नहीं आएगी। बाकी आप यूट्यूब चैनल सर्च करते हो तो कोई प्लेलिस्ट सर्च कर लेना, क्रैश कोर्स कोई मिल जाए ssc के लिए भी, वो भी आपका काम कर जाएगा यहाँ पे अर्थमेटिक के लिए। मैंने चैनल पे अपने ज़्यादातर एडवांस ही पढ़ाया है, अर्थमेटिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराए हैं, वो भी हेल्पफुल है। बाकी आप यूट्यूब पे सर्च करोगे कोई क्रैश कोर्स मिल जाता है अर्थमेटिक का, वहाँ से आप कवर कर सकते हो। रीजनिंग की बात करूँ, ये ssc का Syllabus मैंने यहाँ पे डाला है, वही Syllabus आपका इसका है ib का, तो यही Syllabus आपको कंप्लीट करना है। ये Syllabus एक बार देख लो स्क्रीनशॉट, और इसमें जो स्पेशल फोकस होना चाहिए आपका सीरीज वाले मिसिंग टर्म्स पे फोकस होना चाहिए, और साथ साथ काउंटिंग फिगर्स पे सबसे ज़्यादा फोकस होना चाहिए। बेसिक कोर्स फ्री वीडियोज मिल जाएंगी यूट्यूब पे, क्रैश कोर्स सर्च करोगे रीजनिंग का, कोई भी क्रैश कोर्स ssc के लिए जो अवेलेबल है वो देख लेना किसी भी चैनल से, जिसमें अगर टीचर का पढ़ाया हुआ आपको समझ आता है। क्रैश कोर्स करना है, इन तीनों चैप्टर्स पे ज़्यादा फोकस करना है। बुक कौन सी लेनी है इसके लिए, बुक प्रीवियस ईयर की आती है, या तो ये वाली बुक ले लो आप, या फिर किरण की भी आती है, किरण की बुक भी ले सकते हो प्रीवियस ईयर की। उसमें से मेन फोकस ये रखना अपने किसी दोस्त के पास है तो ये तीन चार टॉपिक्स आपको मिल जाएँ अच्छे खासे, तो वहाँ से प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। बाकी बाकी सेक्शंस कर लोगे, इन तीनों दो दो तीन सेक्शंस में ही आपको प्रॉब्लम आएगी रीजनिंग में ज़्यादा। अब जनरल अवेयरनेस की बात करूँ यहाँ पे, तो <clears throat> जस्ट अ सेकेंड, देखो आपके पास यहाँ पे दो चीज़ें हैं इस एग्जाम में। एक तो जनरल अवेयरनेस के आपके दो पार्ट दे रखे हैं, एक तो जनरल अवेयरनेस है आपका, एक जनरल स्टडीज़ दे रखा है, ठीक है। तो 20-20 नंबर के दोनों चीज़ें आपको दे रखी हैं यहाँ पे। अगर जनरल अवेयरनेस की बात करूँ, बेसिकली क्या होगा, आसपास की नॉलेज आपकी देखी जाएगी, तो हो सकता है यहाँ पे maximum portion current portion current affairs से पूछें, राइट। तो करंट अफेयर्स की वेटेज थोड़ी ज़्यादा रहेगी इस बार एग्जामिनेशन में। तो जनरल अवेयरनेस आपको कवर करनी है और जनरल स्टडीज इन्होंने इस बार अलग से डाल दिया है, पहले तो वरना जनरल अवेयरनेस में वैसे सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं। तो जनरल स्टडीज में आप मान के चलो बाकी जितने भी सब्जेक्ट्स हैं आपके, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, साइंस, सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड हो जाएंगी, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे कवर करनी पड़ेंगी, ठीक है। आप डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में देखोगे, यहाँ पे डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में आ, आपका कंप्यूटर्स भी दे रखा है। तो कंप्यूटर से पिछले साल भी दो क्वेश्चंस आए थे और आपके इस बार भी कंप्यूटर सेक्शन से 3 से 4 क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड हैं कि जो आपके एग्जाम में आएंगे। तो कंप्यूटर्स वाला पार्ट भी आपको बहुत अच्छे से करके जाना है। सो, एक बार Syllabus तो लगभग वैसे ही रहेगा जनरल स्टडीज़ का, सारे सेक्शंस आपको कवर करने होते हैं। स्पेशल फोकस मैंने कहा करंट अफेयर्स पे करना है, हिस्ट्री पे, पॉलिटी पे और कंप्यूटर्स पे। बाकी इकोनॉमिक्स भी आपको अच्छे से करनी है। जनरल साइंस से कम क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड हैं तो जनरल साइंस देख के चले जाना एक बार, बाकी इन पोर्शंस पे ज़्यादा फोकस करना। बुक की बात करूँ तो लूसेंट ले लेना एक बुक, क्वाइट पॉपुलर, सस्ती सी बुक आती है, 150 140 की आ जाएगी आपको, ये वाली बुक मिल जाएगी, ठीक है। तो सब्जेक्टिव वाली बुक लेना, एक होती है एमसीक्यू वाली, ठीक है, वो एमसीक्यू वाली मत लेना, सब्जेक्टिव वाली बुक लेना, उससे आप मैक्सिमम पोर्शंस कवर कर सकते हो इस एग्जाम के लिए। अगर ये अच्छे से कर लेते हो, ऑल्दो बहुत बड़ी बुक है, नहीं कर पाओगे पूरी कवर, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स कर लेना, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कर लेना, आपका यहाँ से हो जाएगा। बाकी जीके के लिए मैं हमेशा ही कहता हूँ कि सभी सेक्शंस आप खुद से कर सकते हो अगर आपका एप्टीट्यूड अच्छा है। जीके में आपको मेंटर्स की हेल्प की जरूरत होती है तो ऑनलाइन क्रैश कोर्सेज वगैरह मिल जाते हैं सब्जेक्ट्स के, तो वो देख लेना। बाकी कोई किसी मेंटर से आप अटैच्ड हो जीके के तो उनसे तैयारी कर लेना, या फिर किसी का खाली जीके का कोर्स आप लेना चाहो तो जीके का कोर्स भी इस एग्जाम के लिए ले सकते हो। बुक की बात करें तो लूसेंट एक इकलौती बुक है, ये यही छोटी सी बुक है, ये वाली ले लेना, इसमें मैक्सिमम चीज़ें कवर हो जाएंगी। इकोनॉमिक्स सेक्शन इतना अच्छा नहीं है इस बुक का, तो इकोनॉमिक्स के लिए अगर इलेवन ट्वेल्थ में आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी है तो वहाँ से कर लेना, ठीक है। एनसीईआरटीज मतलब इलेवन ट्वेल्थ में जो आपने बुक पढ़ी होगी वो वाली माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स दोनों वाला पार्ट आप कवर करके जाना इस एग्जाम के लिए। जनरल अवेयरनेस के लिए करंट अफेयर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैंने कहा लास्ट थ्री मंथ्स के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बाकी कोशिश करना पूरे साल के ही करंट अफेयर्स करके चले जाना, राइट। सोर्सेज कौन से हैं, फ्री सोर्सेज आप सर्च करना, स्टडी आईक्यू पे अगर डेली करंट अफेयर्स हो रहे हैं वहाँ से कर लो, नेक्स्ट एग्जाम पे नेक्स्ट एग्जाम यूट्यूब चैनल है वहाँ पे डेली करंट अफेयर्स होते हैं वहाँ से कर सकते हो। अनअकैडमी के बहुत सारे चैनल्स हैं जिस पे फ्री सेशन चल रहे हैं करंट अफेयर्स के, वहाँ से कर सकते हो। इसके लिए कुछ पे मत करना, फ्री सेशन मिल जाएंगे, बहुत सारे चैनल्स हैं करंट अफेयर्स जो कराते हैं खाली।
अब आती है इंग्लिश सेक्शन की बात। तो इंग्लिश सेक्शन पे दो चीज़ों पे कमांड ज़्यादा जरूरी है। सबसे ज़्यादा तो वोकेबलरी आपकी अच्छी होनी चाहिए। वोकेबलरी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी इस एग्जाम में इंग्लिश सेक्शन में अच्छा स्कोर करने के लिए। और फिर ग्रामर पोर्शन है आपका, कॉम्प्रिहेंशन वगैरह हमने देखा टीयर वन में नहीं है, ठीक है, क्लोज टेस्ट वगैरह कुछ नहीं है टीयर वन में, राइट। तो वोकेबलरी अच्छे से करनी है, ग्रामर पोर्शन आपको अच्छे से करना है। वोकेबलरी के लिए मैं बता देता हूँ, आप वर्ड पावर मेड ईजी के यूट्यूब पे वीडियो सोल्यूशन मिलेंगे, बुक मत लेना, बुक पढ़ना मुश्किल हो जाएगा अगर आप हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से, समझ नहीं आएगा कुछ भी। यूट्यूब पे वीडियो सेशंस मिलेंगे, बहुत सारे टीचर्स ने करा रखे हैं, मैंने भी स्टार्टिंग के दस सेशंस इसके वर्ड पावर मेड ईजी के अपने चैनल पे करा रखे हैं, वो देखो। बाकी पूरी बुक के वीडियो सोल्यूशंस आपको कहीं मिल रहे हैं, मतलब वीडियो में किसी टीचर ने एक्सप्लेन कर रखा है, तो बहुत इंटरेस्टिंग वे में समझोगे। रूट वर्ड्स के हेल्प से वोकेबलरी आपकी अच्छी हो जाएगी, इंटरेस्ट डेवलप होगा। सबसे पहले वोकेबलरी के लिए आपको ये वाला पोर्शन करना है और उसके बाद आप बुक ले, अदर Books की हेल्प ले सकते हो, वोकेबलरी की जो भी बुक मिल जाए आप उससे कर सकते हो। साथ ही साथ वरना ग्रामर तो आपको करना ही है, तो या तो आपको ये अरिहंत पब्लिकेशन की बुक आती है एसपी बख्शी, ये वाली बुक है तो इससे कर लो ग्रामर, और वोकेबलरी का पोर्शन भी इसमें काफ़ी अच्छा दे रखा है तो यहाँ से कर लो। वरना अगर आपने नीतू सिंह मैम की ये वाली बुक ले रखी है जो ssc एग्जाम्स में लोग लेते ही हैं, तो इस वाली बुक से कर लो, तो इतना काफ़ी है। इंग्लिश का लेवल बहुत हाई नहीं है, तो आप इस वोकेबलरी यहाँ से कर लो और इंग्लिश के लिए ये वाली बुक फॉलो कर लो। बाकी अगर टाइम बचता है तो प्रैक्टिस Books आती हैं, एम बी पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट आता है जो कि ssc में यूज किया जाता है, वही आप यहाँ पे भी सॉल्व कर सकते हो एम बी पब्लिकेशन का, राइट। बाकी इतना कर लो पहले, दो महीने हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, अगर अभी तैयारी स्टार्ट कर रहे हो तो ये Books इनफ है। आगे बढ़ता हूँ मैं, ठीक है। अगर हम बात करें टाइम कितना डिवोट किया जाए इस एग्जाम की तैयारी के लिए, हमारे पास चार सेक्शन है, एक जनरल अवेयरनेस, जनरल स्टडीज़ दोनों एक साथ ही ले रहा हूँ मैं। उसके बाद हमारे पास एक सेक्शन है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, एक है रीजनिंग और एक है मेरे पास इंग्लिश। देखो अगर इंग्लिश मीडियम बैकग्राउंड से हो तो फोकस मेनली वोकेबलरी पे करना, ज़्यादा दिक्कत सारी जगह बाकी चीज़ें कवर हो जाएंगी, ग्रामर इतना मुश्किल नहीं है। बाकी ये है कि इंग्लिश में आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। क्वांट की अगर मैं बात करूं, सिर्फ अर्थमेटिक आ रही है, अर्थमेटिक में भी दो दो चैप्टर हैं जिनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है एवरेज से और टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से, राइट। तो इनको क्या करना है आपको, रोज़ का डेढ़ घंटा दो, दो महीने तक आपका ये सेक्शन क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बहुत अच्छा हो जाएगा। क्रैश कोर्सेज कर लिए, थोड़ी प्रैक्टिस कर लिए, आपका काम चल जाएगा, क्योंकि टाइम का इशू नहीं आएगा आपको, क्योंकि बीस क्वेश्चन क्वांट के हैं, बीस क्वेश्चन रीजनिंग के, दोनों को मिला के आपका अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बीस बीस क्वेश्चन को करने में आपके पैंतीस मिनट भी लग गए और बाकी फिर भी आपके पास पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मिनट बचेंगे, एक घंटे का पेपर है, तो पच्चीस मिनट के अंदर आप जीके के चालीस क्वेश्चन और इंग्लिश के बीस क्वेश्चन बहुत आराम से करोगे। टाइम का इशू यहाँ पे नहीं आएगा आपको ज़्यादा। तो आपको क्या करना है, क्वांटिटी एप्टीट्यूड दिन का डेढ़ घंटा दो, आपका हो जाएगा। रीजनिंग के लिए भी सेम, आप दिन का डेढ़ घंटा दे सकते हो, इसमें रीजनिंग भी आपकी डेढ़ महीने के अंदर कवर हो जाएगी अगर इतना इतना दे दोगे। क्वांट का थोड़ा अगर वीक है तो दो घंटे दे लो दिन के, ठीक। बाकी इंग्लिश के लिए, इंग्लिश के लिए भी अगेन डेढ़ डेढ़ घंटा इनफ है इंग्लिश के लिए भी। अगर इंग्लिश मीडियम बैकग्राउंड से हो तो एक घंटा भी काफ़ी है।
और एक से डेढ़ घंटा दे लेना इंग्लिश मीडियम बैकग्राउंड से। हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से आपको थोड़ा इंग्लिश में ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, इंग्लिश में आपको तीन घंटे तक देने पड़ सकते हैं अगर हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से हो तो आपको मेहनत ज़्यादा लगेगी यहाँ पे। और बाकी जितना भी टाइम मिले आपका जीए और जनरल साइंस पे देना। जनरल अवेयरनेस में अगर मैं बात करूँ करंट अफेयर्स में लास्ट के तीन महीने तो बहुत अच्छे से करने हैं और बाकी बाकी सारे सेक्शंस करने हैं आपको कवर। तो ये आपका सबसे ज़्यादा टाइम ले जाने वाला है, राइट। SSC एग्जाम्स की ऑलरेडी तैयारी कर रखी है, cgl chsl already exam दे रखे हैं, अच्छी तैयारी है, तो आपको कुछ अलग नया नहीं करना। तीन महीने के करंट अफेयर्स करने हैं और जो आपने SSC एग्जाम्स के लिए पढ़ रखा है बस उसे ही रिवाइज करना है। इस एग्जाम का जो पिछले साल का 2017 का पेपर देखूँ तो cgl एग्जाम से थोड़ा ईजी लेवल रहा है, तो कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, ठीक। अब मैं बात करता हूँ टीयर टू एग्जामिनेशन के बारे में। 2017 का जो पेपर है टीयर टू, जहाँ तक मुझे पता चला ये सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में होता है। जिनसे मेरी बात हुई थी, जिन्होंने ये पेपर दिया था और वो उन्होंने इंग्लिश में ही दिया था। अब उन्हें अच्छे से याद नहीं है हिंदी में है या नहीं, लेकिन मैं ऑनलाइन सर्च कर रहा था तो मुझे पेपर सिर्फ इंग्लिश में मिले, हिंदी में पेपर नहीं मिला। तो इसका मतलब ये पेपर आपका सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही होगा जहाँ तक उम्मीद है। पचास नंबर का पेपर होगा, तीस नंबर का आपका एस्से है, दस नंबर का कॉम्प्रीहेंशन, दस नंबर का प्रेसी राइटिंग। एस्से की बात करूँ, यहाँ पे चॉइसेस मिल रही है आपको, ठीक है। यहाँ पे आपको तीन टॉपिक दिए गए थे, किसी भी तीनों में से एक घंटे का टाइम मिलता है आपको। इन तीनों में से किसी भी एक टॉपिक पे आपको ऐसे लिखना था। एक सोशल मीडिया के ऊपर आया था कि ये बून है या फिर कर्स है, एक टॉपिक आया था आपका। Next next world war water के लिए होगा, ठीक है, इसके बारे में बताना था आपको। और there is no honour in honour killing, ठीक है, इससे रिलेटेड आया था। इन तीनों में से जनरल टॉपिक है, तीनों में से किसी एक के ऊपर लिखना था। अगर एस्से की आपको बुक नहीं पता है तो अरिहंत पब्लिकेशन की बुक आती है बाय एस सी गुप्ता, उसमें ये तीनों ही तीनों टॉपिक्स पहले से ही दे रखे हैं, ठीक है, और प्रीवियस एडिशन में इस एग्जाम से पहले में, और बाकी और भी लेटेस्ट टॉपिक्स मिल जाएंगे करंट के हिसाब से उसमें। तो एस सी गुप्ता की अरिहंत पब्लिकेशन की बुक ले लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक मिल जाएगा अगर आप लेना चाहते हो, राइट। तो वो अच्छी बुक है, ठीक है। तो तीन में से एक टॉपिक की चॉइस मिल रही है आपको, चार सौ वर्ड में लिखना है। यहाँ पे ये थोड़ा अच्छा है कि थोड़ा ज़्यादा लिखना है आपको, तो एक घंटे के अंदर चार सौ वर्ड लिखना, तो ये थोड़ा स्पीड आपको बनानी पड़ेगी, स्पीड मांगेगा एग्जाम, ठीक है, क्योंकि एक घंटा है, चार सौ वर्ड ये लिखने हैं, फिर ये कॉम्प्रीहेंशन है, ये पूरा का पूरा कॉम्प्रीहेंशन पढ़ना, और उसके बाद ये पांच क्वेश्चन दे रखे हैं, इनके आंसर्स लिखना। हर एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा कॉम्प्रीहेंशन के अंदर। और फाइनली आपके पास प्रेसी राइटिंग होती है, ये आपको प्रेसी राइटिंग लिखनी है इस क्वेश्चन की। तो ये होता क्या है, आपके पास जितने वर्ड्स दे रखे होते हैं ना इस प्रेसी राइटिंग में, वन थर्ड में आपको पूरी प्रेसी राइटिंग कंप्लीट करनी होती है, इसकी समरी लिखनी होती है आपको अपनी लैंग्वेज के अंदर, ठीक है। तो वो हो जाएगा। तो आपका लगभग दस से पंद्रह, लगभग पंद्रह मिनट मान के चलो, दस से पंद्रह मिनट आपकी प्रेसी राइटिंग में निकल जाएगी, दस मिनट आपकी इसमें निकल जाएगी, और दस से पंद्रह मिनट अगेन इसमें निकल जाएगी। तो तीस मिनट में आपको कहीं ना कहीं ऐसे लिखना पड़ेगा चार सौ वर्ड्स का। तो अपनी स्पीड अच्छी रखना, एस्से राइटिंग की प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है, क्योंकि तीस नंबर का है, वेटेज सबसे ज़्यादा एस्से राइटिंग की ही है।
प्रेसी आप 10 मिनट में कर सकते हो ये वाला, अगर थोड़ा स्पीड अच्छी रखोगे तो 10 मिनट में ये और 10 मिनट में ये भी हो जाएगा, तो 40 मिनट तक भी आप ऐसे के लिए बचा सकते हो। ये आपके ऊपर है कि आपकी रीडिंग स्किल्स कितनी है, क्योंकि यहाँ पे कॉम्प्रिहेंशन और ये रीड करना है फिर लिखना भी है, तो ये आपके ऊपर मैटर करेगा। बाकी कुछ मैंने एक साइट से देखे थे, ये Previous year के पेपर 2013 का दिखा रखा है और ये 2012 का भी है। ये सारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, वहाँ पे आप डाउनलोड करके देख सकते हो, ठीक है। और Syllabus जो मैंने बताया पैटर्न वही है Previous year Papers में भी, तो उसी तरह से आप अपनी तैयारी करो। I hope this video is helpful to you. अब आपको एक क्लियर तरीका पता है किस तरह से आपको तैयारी करनी है, ठीक है। और इस वीडियो में सिर्फ इतना ही है। बाकी कोई भी आपका डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा या फिर वीडियो के माध्यम से आपको बताऊँगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So bye bye, take care and जय हिंद।